पर उसने फिर भी कुछ नहीं बदला इससे हमारे सम्मू के काम का नुकसान हो रहते हैं इसलिए मैं अगवाओं को ये बताना चाहती थी पर मेरी कुछ चिंताएं हैं मुझे डर है कि बहन जहां को इसका पता चल जाएगा और वह भड़क कर मुझे दर किनार कर देगी पर अगर मैं चुप रहती हूँ तो दोशी महसूस करती रहूंगी समझ में नहीं आता मैं क्या करूँ कोई समस्या देखना और इसकी रिपोर्ट करने से डरना तरसल एक भ्रश्ट और चालाक स्वभाव की उपज होता है मैंने भी जब पहली बार किसी की रिपोर्ट की थी तो मुझे ऐसा ही महसूस हुआ था यह लगभग दो साल पहले की गर्मियों की बात है मैंने सुना था कि हमारी अगवा बहन जोओ ने भाई ली को सिंचन कार्य का उप्याजक बनाया है यह कहते हुए कि उसमें अच्छी योग्यता है और सभाओं में उसकी संगती प्रबुद करती है यह खबर सुनकर मैं दंग रह गई थी मैं उसके साथ काम कर चुकी थी और उसके बारे में थोड़ा बहुत मैं अच्छी तरह जान चुकी थी यह सच है कि वह अच्छी बात कर लेता था और संगती में बहुत कुछ कहता रहता था पर इसमें लफवाजी और धर्म सिध्धान्थ होता था जिससे व्यवहारिक समस्याएं हल नहीं होती थी वह एहंकारी भी था और सब कुछ मनमाने रंग से करता था दूसरों से चर्चा करने के बजाए वह खुद ही काम से जुड़े फैसले लेता था इससे कुछ मुश्किलें पैदा हो गए और परमेश्वर के घर के काम को भी नुकसान पहुँचा प्रभारी व्यक्ति ने कई बार उसे समझाने की, कोशिश की पर वह नहीं माना और ना बदला मैंने भी उसे समझाने की, कोशिश की थी वह आत्मचिंतन करके खुद को समझने की कोशिश नहीं करता अपने बरताफ को सही ठहराता कुछ समय बाद मेरी समझ में आ गया कि वह सिर्फ धर्म सिद्धान पर भाशन ज़ारता रहता है पर सत्य को स्विकार नहीं करता पर मेश्वर के घर में अगवा और कार्यकरता बनने के लिए व्यक्ति में सत्य की सच्ची समझ होनी चाहिए सत्य को स्विकारने की ख्षमता, जिम्मेदारी की भावना, अच्छी योग्यता होनी चाहिए और सिंचन कार्य के उप्याजग को सत्य पर संगती से मुद्दों को सुलजाना और कुछ व्यवहारिक काम आना चाहिए बेहन जोव ने सिर्फ इसलिए उसे सिंचन कार्य का उप्याजग बना दिया क्यूंकि उसमें थोड़ी योग्यता और बात करने का हुनर है यह सिद्धान के अनुरूप नहीं था सही बात मैंने जितना सोचा उतनी ही बेचैनी हुई मुझे बेहन जोव से मिलकर अपने मन की बात कहनी थी पर बात जुबान पर आते ही मैं हिचकिचाने लगी पहले मैं भी सिंचन कार्य की उप्याजगा रह चुकी थी मुझे लोगों की व्यवारिक समस्याएं ना सुलजाने पर बरखास्त कर दिया गया अगर मैं अगवा द्वारा अभी अभी चुने गए व्यक्ति पर उंगली उठाती तो मेरी कैसी छवी बनती क्या लोग कहते कि मैंने यह ओहता खोया है इसलिए मैं अपनी जगह लेने वाले से जल रही हूँ और उसमें गलतिया निकाल रही हूँ अगर कलीसिया के काम में रुकावत डालने के लिए मुझसे नया कर्तव्य भी छीन लिया गया तो मैंने सोचा मेरे लिए चुप रहने में ही भलाई है बजाए अपनी टांग अड़ा कर मुसीबत मोल लेने के इसलिए मैं मुझ खोलने ही वाली थी कि चुप हो गई बाद में मैंने सुना कि किसी दूसरे समू के भाई बहन भी भाई ली के साथ काम कर चुके थे उन्हें लगता था कि भाई ली ने अपने कर्टव्य में कोई जिम्मेदारी नहीं उठाई थी वा उप्याजक के काम के लिए ठीक नहीं था मुझे यकीन हो गया मैं सही सोच रही थी मैंने सोचा कि मुझे बहन जोओ से जल्द से जल्द बात करनी चाहिए ताकि गलत व्यक्ति की वजह से परमेश्वर के घर के काम में देर ना हो बिल्कुल, तो तुमने उससे बात की? नहीं, क्यूंकि भाई ली को बहन जोओ ने नियुक किया था अगर यह मुद्दा उठा थी तो उसके मुँँ पर उसी को दोश देना ना होता मैं उसके साथ पहले काम कर चुकी थी जानती थी कि वह बहुत एहंकारी, जिद्धी और बहुत अकडू है मैंने इन मामलों पर उससे बात की तो उसने न सिर्फ मानने से इंकार किया बल्कि एक दिन मुझे बुरी हालत में पाकर मुझे भाशन पिला दिया मुझे लगा अगर मैं उसके काम में कोई कमी निकालूं तो वह शायद सोचे कि मैं जान बूच कर अकड दिखा रही हूं और उससे गिराना चाहती हूं फिर वह मेरे पीछे पढ़ जाये तो मैं क्या करूंगी मुझे यह भी याद आया कुछ साल पहले जब मैंने और एक बहन ने एक अगवा में कुछ कमिया देखी थी तो उसने हम पर गुट बनाकर उस पर हमला करने का आरोप लगा दिया था इससे मेरा काम भी छिन गया बाद में यह अगवा एक मसीव विरोधी के आरोप में निकाल दिया गया पर उसने बहुत से अडंगे डाल कर मुझे लंबे समय तक कोई काम नहीं मिल ले दिया मुझे डर था कि बहन जो मेरी बात को मानेगी नहीं और फिर किसी बहाने मुझसे मेरा काम छीन लेगी परमीश्वर का कार्य जल्द ही अपने समापन पर आने वाला है इसलिए यह करतव्य निभाने का एहम समय है अगर ऐसे समय में मैं कोई करतव्य निभा कर अच्छे कर्म ना कर पाई तो मैं उद्धार का अपना अफसर खो दूँगी तो क्या यह घाटे का सौदा नहीं होगा यह सोचकर मैंने यह खयाल अपने दिमाग से निकाल दिया इसके बाद मैंने कुछ भाई बेहनों को यह कहते सुना जब से सिंचन कार्य का उप्याजक भाई ली बना था वह सभाई में सिर्फ धर्म सिधान चाड़ रहा था लोगों की समस्याइं सुलजाने में मदद नहीं कर रहा था वह करतव्य में जिम्यदारी भी नहीं उठा रहा था उसके साथ जुड़े कुछ नए विश्वासियों ने सभाई में आना बंद किया क्योंकि वे जनकार्य का उप्याजग बना रहा थो इससे कलीसिया को और ज्यादा नुकसान होगा इसलिए मुझे जल्द से जल्द इसकी रिपोर्ट करनी थी पर उस समय मुझे अगवा की नाराजगी से डर लग रहा था इसलिए मैं बड़ी उल्जन में थी मैं रिपोर्ट करूं या नहीं अगर मैंने की तो मुझे खुद पर इसके असर का डर था अगर नहीं की तो मैं अपराद बोध महसूस करती मैं सोचती रही कि मैं कैसे यहां मुद्दा उठाओ कि कुछ भी गलत ना हो मेरे मन में यही खयाल उठते रहते जिससे मैं बेचैन और परिशान हो जाती अब मेरी भी बिलकुल यही हालत है मैं भी इनी चिन्ताओं में उलजी रहती हूँ कुछ कहना चाहती हूँ पर डरती हूँ सच मुछ दम घुटने लगता है तो क्या आप भाई ली के बारे में उससे कुछ बात कर पाई एक बार एक सभा में एक समू अगवा ने हमसे पूछा कि क्या हम भाई ली की तरक्की पर कोई विचार साजा करना चाहते अगर करना चाहे तो उससे एक संदेश भीश कर बताए यह सुनते ही मैं जूम उठी और सोचने लगी कि यह बहुत अच्छा मौका था वा आगे रहेगा और हमारे विचारों का सारांश अगवा से साजा करेगा उससे पता भी नहीं चलेगा कि किसने क्या लिखा था उसने खोशबीन की भी तो समू अगवा हमारा सुरक्षा कवच होगा मैंने अपने हिसाब से समस्याओं के बारे में लिख कर उसे समू अगवा को थमा दिया अगली सुबह उसने मुझे यह कहकर चौंका दिया कि उसने मेरे विचार आगे भेश दिये हैं मेरे तो होशी उड़ गय कि उसने उन्हें पूरे समू के विचारों की तरह साजा नहीं किया था मैंने पूछा तुमने मेरा मूल संदेशी बहन जोग को आगे क्यों भेश दिया मेरी जोरदार प्रतिक्रिया देख कर उसने मुझे से कहा सभी के विचार अगवा को भेजे गए हैं और हमें अपने विचारों को लेकर इमानदार होना चाहिए चिंता की क्या बात है बिल्कुर मैं समझ नहीं पाई कि इसका क्या जवाब दूँ मैं हैरान भी थी और थोड़ी शर्मिंदा भी मुझे ये सुझा ही नहीं था कि समू, अगवा और भाई बेहन पहले ही अपने सुझाव बता चुके थे उनमें बोलने की हिम्मत थी तो मैं क्यों इस मामले में आगे रहने से इतना डर रही थी मैंने परमेश्वर की समुख जाकर प्रार्तना की और आत्मचिंतन किया इसके बाद मैंने परमेश्वर के वचनों का एक अंश पढ़ा मैं इसे पढ़कर सुनाती हूँ हाँ ठीक है विवेक और सूजबूज दोनों ही व्यक्ति की मानवता के घटक होने चाहिए ये दोनों सबसे बुनियादी और सबसे महत्वपूर्ण है वह किस तरह का व्यक्ति है जिसमें विवेक नहीं है और सामान्य मानवता की सूजबूज नहीं है सीधे शब्दों में कहा जाए तो वह ऐसा व्यक्ति है जिसमें मानवता का अभाव है वह बहुत ही खराब मानवता वाला व्यक्ति है अधिक विस्तार में जाएं तो ऐसा व्यक्ति किस लुप्त मानवता का प्रदर्शन करता है? विशलेशन करो की ऐसे लोगों में कैसे लक्षन पाए जाते हैं और वे कौन से विशिष्ट प्रकटन दर्शाते हैं? वे स्वार्थी और निक्रिष्ट होते हैं. स्वार्थी और निक्रिष्ट लोग अपने कारियों में लापरवा होते हैं और अपने कोन चीजों से अलग रखते हैं जो व्यक्तिकत रूप से उनसे संबंधित नहीं होती हैं वे परमेश्वर के घर के हितों पर विचार नहीं करते हैं और परमेश्वर की इच्छा का लिहाज नहीं करते हैं। वे परमेश्वर की गवाही देने या अपने कर्तव्य को करने की कोई जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। और उनमें उत्तरदायत्व की कोई भावना होती ही नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो चाहे कोई भी कर्तव्य निभाएं, पर कोई जिम्मेदारी नहीं लेते, वे अपने वरिष्ठों को पता चलने वाली समस्याओं की रिपोर्ट भी नहीं करते, जब वे लोगों को दखल अंदाजी करते और उपद्रवी होते देखते हैं, तो व अंदारी क्या है? जब ऐसे लोग अपने कर्तव्य निभाते हैं, तो वे कोई वास्तविक कार्य नहीं करते, वे हां में हां मिलाने वाले लोग होते हैं, जो सुविधा के लालची होते हैं, वे केवल अपने घमन, साक, हैसियत और हितों के लिए बोलते और कार्य करते हैं, जब भी सम्मान या आशीश प्राप्प करने का कोई मौका आता है, यह उभर आते हैं. लेकिन जब सम्मान पाने का कोई मौका नहीं होता या जैसे ही दुख का समय आता है, वैसे ही वे उसी तरह नजरों से ओज़ल हो जाते हैं, जैसे कच्छुआ अपना सिर्ख खोल में छिपा लेता है. क्या इस तरह के इंसान में जमीर और विवेक होता है? क्या ऐसा बरताफ करने वाले जमीर और विवेक से रहित इंसान आत्मनिंदा एहसास करता है? नहीं. इस प्रकार के व्यक्ती में आत्मनिंदा की कोई भावना नहीं होती. इस प्रकार के इंसान का जमीर किसी काम का नहीं होता. उसे कभी भी आत्मनिंदा का एहसास नहीं होता. तो क्या वे पवित्र आत्मा की जड़की या अनुशासन को महसूस कर सकते हैं? नहीं. वे न और भाई ली अच्छे उप्याजक की तरह काम नहीं कर रहा था, बलकि दूसरों के जीवन प्रविश में बाधा बन रहा था. मुझे कलीसिया के काम की रक्षा करने के लिए आगे बढ़ कर रिपोर्ट करनी चाहिए. या परमेश्वर के चुने हुए, सभी लोगों का परम करतव्या है. पर इसके बजाए, मुझे बहन जोग की नाराज़की और अपने करतव्या से हटाए जाने का डर था. इसलिए मैंने अपना मूँ छिपा लिया था, और मामले से अपनी आँखे मून ली थी. मैंने अपने विचार लिखकर समू अगवा से साज़ा किये थे, पर मैं नहीं चाहती बहन जोग को पता चले की, या मैंने लिखा है. मुझे अहसास हुआ कि मैं अपने भले के बारे में सोच रही थी, न कि परमीश्वर के घर के भले के बारे में, मुझ में अंतरात्मा और विवेग की कितनी कमी थी, मुझे परमीश्वर के वचनों से सिंचन और पोशन का कितना आनन्द मिला है, पर जब परमीश्वर के घर के काम पर आचाई, तो मैं खुद को बचाने की सोशती रही। परमीशवर के लिए मेरी कोई निश्ठा नहीं थी। मैंने जिस ठाली में खाया, उसी में छेद किया, मुझे मानवता थी ही नहीं। मैं जितना सोशती रही, मैं दूखी होती रही। और फिर मैंने सोचा, आखिर मैं किस तरह किस वभाव की वश में थी? बाद में मैंने परमेश्वर के वचनों का एक अंश पढ़ा, जिससे सब कुछ साफ हो गया। चलो इसका विडियो देखते हैं। ठीक है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, ज्यादातर लोग सत्य का अनुसरन और अभ्यास करना चाहते हैं। लेकिन अधिकतर समय उनके पास ऐसा करने का केवल संकल्प और इच्छा ही होती है। सत्य उनका जीवन नहीं बना है। इसके परिणाम स्वरूप जब लोगों का बुरी शक्तियों से वास्ता पड़ता है या ऐसे दुष्ट या बुरे लोगों से उनका सामना होता है जो बुरे कामों को अंजाम देते हैं। या जब ऐसे जूठे अगवाओं और मसीह विरोधियों से उनका सामना होता है जो अपना काम इस तरह से करते हैं जिससे सिद्धानतों का उलंगन होता है। इस तरह परमेश्वर के घर के कार्य को नुकसान उठाना पड़ता है और परमेश्वर के चुने गए लोगों को हानी पहुँचती है वे डटे रहने और खुल कर बोलने का साहस खो देते हैं। जब तुम्हारे अंदर कोई साहस नहीं होता, इसका क्या अर्थ है? क्या इसका अर्थ ये है कि तुम दरपोक हो या कुछ भी बोल पाने में अक्षम हो? या फिर ये कि तुम अच्छी तरह नहीं समझते और इसलिए तुम में अपनी बात रखने का आत्मविश्वास नहीं है? इन में से तो कोई नहीं, बात ये है कि तुम कई प्रकार के भ्रष्ट स्वभावों द्वारा नियंतरित किये जा रहे हो, इन सभी स्वभावों में से एक है कुटिलता, तुम ये मानते हुए सबसे पहले अपने बारे में सोचते हो, अगर मैंने अपनी बात बोली, तो इस से मुझे क्या फाइदा होगा, अगर मैंने अपनी बात बोल कर किसी को नाराज कर दिया, तो हम भविश्य में एक साथ कैसे काम कर सकेंगे, ये एक कुटिल मानसिकता है, है ना, क्या ये एक कुटिल स्वभाव का परिणाम नहीं है, एक अन्य स्वार्थी और कृपन स्वभ भाव होता है, तुम सोचते हो, परमेश्वर के घर के हिद का नुकसान होता है, तो मुझे इससे क्या लेना देना है, मैं क्यों परवाह करूं, इससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, अगर मैं इसे होते देखता और सुनता भी हूँ, तो भी मुझे कुछ करने की जरूरत न ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, मैं कोई अगवा नहीं हूँ। इस तरह की चीजें तुम्हारे अंदर हैं। जैसे वे तुम्हारे अवचेतन मस्तिश्क से अचानक बाहर निकल आई हो। जैसे उन्होंने तुम्हारे रिदय में स्थाई जगहें बना रखी हो। ये मनुष्य के ब्रष्ट शैतानी स्वभाव हैं। ये ब्रष्ट स्वभाव तुम्हारे विचारों को नियंत्रित करते हैं और तुम्हारे हाथ पैर बांध देते हैं और वे तुम्हारी जुवान को नियंत्रित करते हैं। जब तुम अपने दिल में कोई बात कहना चाहते हो, तो शब्द तो तुम्हारे होठूं तक पहुँचते हैं, लेकिन तुम उन्हें बोलते नहीं हो, या अगर तुम बोलते भी हो तो तुम्हारे शब्द गोलमोल होते हैं और तुम्हें चालबाजी करने की गुनजाईश देते हैं तुम बिलकुल साफ साफ नहीं कहते दूसरे लोग तुम्हारी बातें सुनने के बाद कुछ भी महसूस नहीं करते और तुमने जो कुछ भी कहा होता है उससे समस्या हल नहीं होती तुम मन ही मन सोचते हो अच्छा है मैंने बोल लिया मेरा अंतक करण निश्चिन्त हुआ मैंने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी सच्चाई ये है कि तुम अपने रिदय में जानते हो कि तुमने वो सब नहीं कहा है जो तुम्हें कहना चाहिए कि तुमने जो कहा है उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा और परमेश्वर के घर के कार्य का अहित जोंकत्यों बना हुआ है तुमने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की फिर भी तुम खुलम खुला कहते हो कि तुमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है या जो कुछ भी हो रहा था वो तुम्हारे लिए स्पष्ट नहीं था क्या ये सच है? क्या तुम वाकई यही सोचते हो? फिर क्या तुम पूरी तरह अपने शैतानी स्वभावों के काबू में नहीं हो? तुम जो कुछ सोचते और कहते हो वो कभी कभी वास्तविक्ता के करीब हो सकता है लेकिन महत्वपूर्ण क्षणों में तुम अब भी जूठ बोलते और धोखा देते हो यहां तक कि अपने बचाव के जूठे तरीके गढ़ते हो जो साबित करता है कि तुम्हारा मुख शैतानी स्वभावों के नियंतरण में है तुम वास्तों में जो सोचते हो वो कभी नहीं कहते वो सब तुम्हारे दिलो दिमाग में पूर्व संपादित होता है तुम्हारी हर बात जूठ होती है तथ्यों के विपरीत होती है वो सब तुम्हारे जूठे बचाव में तुम्हारे फाइदे के लिए होता है कुछ लोग जहांसे में आ जाते हैं और तुम्हारे लिए ये काफी होता है तुम्हारे शब्द और कार्य अपना लक्ष हासिल कर लेते हैं तुम्हारे दिल में यही है यह तुम्हारे स्वभाव है तुम पूरी तरह से अपने शैतानी स्वभावों के नियंतरण में हो आमीन, आमीन परमिश्वर के वचन बिल्कुल स्पष्ट है समस्याओं की बात ना करना स्वार्थी और धूर्थ स्वभाव दर्शाता है सही बात है परमिश्वर के वचनों में इसका वर्णन देखकर मैं समझी कि मैं ना तो सत्य का अभ्यास कर रही थी ना परमिश्वर के घर की रक्षा क्यूंकि मैं प्रकृती सिधिल्मुल, स्वार्थी और नीच थी। यह जान कर कि भाई ली की नियुक्ती में बहन जोने सिध्धानतों का पालन नहीं किया था और कोई काम ना करने के कारण कलीसिया के काम को नुकसान पहुँचा। यह दिन के उजाले की तरह साफ था, मुझे पता था कि मुझे इस पर उंगली उठानी चाहिए यह कलीसिया के काम के हित्मे होगा, पर मैं कभी भी कुछ कहने की हिम्मत नहीं जुटा पाई, एक समू अगवा के पहल पर मैंने आखिरकार अपने विचार लिख दिये, लेकिन अपने आपको कैसे बचाओं ताकि मुझे पर कोई आँच ना आए, मैं अच्छी तरह जानती थी कि भाई बहनों के जीवन और कलीसिया के काम को नुकसान हो रहा है, ना सत्य को व्यवहार में ला रही थी, ना मैं समस्याओं के बारे में बोल रही थी, मैं ऐसे शैतानी फल ये बातें मेरे विचारों पर छाई हुई थी और मुझे अपने वश में किये हुई थी, जिससे मैं स्वार्थी और धूर्ग बन गई, मैं परमेश्वर के वचन पढ़ती थी, पर मेरे दिल में परमेश्वर के लिए कोई जगह नहीं थी, मैं किसी असली हालत पर शायद ही सची बात कह सकती थी, या रोशनी डाल सकती थी, मैं शैतान के अनुचर की तरह गई गुजरी जिन्दगी जी रही थी, स्वार्थी घृनद और मानवता रहित होना, परमेश्वर को इससे सचमुष घृना थी, मुझे बहुत पश्तावा होने लगा, और मैंने परमेश्व मैं कितनी स्वार्थी और धूर्थ हूँ, समस्या देख खर भी मैं जिम्मेदारी लेने से कतराती रही, मैं ना सत्यका अभ्यास कर रही थी, ना परमेश्वर के घर की रक्षा, मैं बहुत गिर गई थी, परमेश्वर, मैं इस तरह और नहीं जीना चाहती, कृपा करके परमेश्वर का धनियवाद, क्या उसने भाईली को बर्खास्त कर दिया? नहीं किया, उसने नियुक्ति के सिध्धानतों के उलंगन पर ना तो कोई आत्मचिंतन किया, और ना भाईली के करतव्य में बदलाव, वह धीमे या प्रभावीन कामों की समस्याओं से भी नहीं निपट रही थी, मैंने सोचा कि वह ना तो सत्यस्विकारती है, ना असली क करती है, पहचान की सिध्धानतों के आधार पर वह जूटी अगवा मालुम देती है, मैं उपर किस तर पर इसकी रिपोर्ट करना चाहती थी, पर मैं एक बार फिर हिच किचाने लगी, अगर मैंने उसकी रिपोर्ट की और उसे पता चल गया तो वह मेरे बारे में क्या काशेगी? जाने देती हूं, व्यवारिक काम से इंकार करना उसका मामला था, मुझे अपना करतव्य अच्छी तरह निभाना चाहिए, इसलिए मैंने इसे दिमाग से जटक दिया और मामले को भविश्य पर छोड़ दिया. तो तुमने इसे भुला दिया बस ऐसे ही? नहीं, बिलकुल नहीं. बाद में कुछ ऐसा हुआ, जिसका मुझ पर गहरा असर हुआ. मुझ में बहन चोग की रिपोर्ट करनी की हिम्मत आ गए. कुछ दिन बाद, किसी दूसरी कलीसिया का अगवा मसीह विरोधी के रूप में बेनकाब हो गया और निकाल दिया गया. उसने एक काफी कुकर्म किये थे. हर कोई उसकी असलियत जान गया था, पर कुछ भी कहने से डरता था. पूरी कलीसिया में किसी एक ने भी उसकी रिपोर्ट नहीं की. उसकी पोल खुलने और निकाल दिये जाने के बाद भी, उन्होंने उसके कुकर्मों को उजागर नहीं किया. वे अपनी जिम्मेदारी से बचते रहे और अंजान बने रहे. वे उस मसी विरोधी को बचा रहे थे, जो परमेश्वर के स्वभाव का अपमान था. नतीजतन हर किसी को अपने कर्टव्य का पालन बंद करके आत्मचिंतन करना पड़ा. इसका मुझ पर बहुत गहरा असर मुझे परमेश्वर की कुछ वचन याद आ गए. यदि कलीसिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो सत्य का अभ्यास करने का इच्छुक हो और परमेश्वर की गवाही दे सकता हो, तो अन्य कलीसियाओं से संबंध खत्म कर उस कलीसिया को पूरी तरह अलग कर देना चाहिए. इस विवेख ही इन मक्यों द्वारा उनका अनुसरन किया जाता है. समागम के सदस्य सच्चाई जान लेने के बाद भी इन गुंडों की जक्रन और तिक्रम को नकार नहीं पाते, तो उन सभी मुर्खों का अंत में सफाया कर दिया जाएगा. भले ही इन मक्यों ने कुछ खौफ नाक नाक किया हो, लेकिन ये और भी धूर्ट ज्यादा मक्कार और कप्ती होती हैं. इस तरह के सभी लोगों को हटा दिया जाएगा, एक भी नहीं बचेगा. जो शैतान के हैं, वे उसी के पास लोट जाएगे, जबकि जो परमीश्वर के हैं, वे सत्य खोजेंगे, यह उन आनन्द ले. परमीश्वर धार्मिक है, वा किसी से पक्षपात नहीं करता. यदि तुम शैतान हो, तो तुम सत्य का अभ्यास नहीं कर सकते. यदि तुम सत्य के खोजी हो, तो शैतान तुम्हें कभी बंदी नहीं बनाएगा. इसमें कोई संदेह नहीं है. मुझे परमीश् होता हो कि उन्होंने कोई दुष्टता नहीं की है. पर वे मसी विरोधियों को बुराई करते देखते रहते हैं, पर उन्हें बेनकाब नहीं करते. वे उन्हें परमीश्वर के घर को नुकसान पहुंचाने देते हैं, पर उंगली तक नहीं उठाते. वे मसी विरोधियों औ इतने ही वचन पढ़े थे, भले बुरे का कुछ ज्ञान भी था, मैंने देखा था कि एक अगवा सिध्धान्त का पालन नहीं कर रही थी, कोई व्यवहारिक काम नहीं करती थी, इससे परमेश्वर के घर के काम में अर्चन आई थी, और वह एक छूठी अगवा थी, उसकी नाराज़की से डरती थी कि वह काम में अर्चन डालेगी, इसलिए मैंने इसे जाने दिया, मैंने सोचा बदलना या ना बदलना उसका मामला था, मुझे परमेश्वर से इतना पोशन मिला था, पर मैंने जिस थाली में खाया, उसी में छेद किया, मैं परमेश्वर के घर को नुकसान पहुँचते देख रही थी, पर बे परवाह थी, क्या मैं शैतान की तरह नहीं थी? भले ही मैं एक कर्टव्य निभा रही थी, पर परमेश्वर की नजर मेरी हर हरकत पर थी, मैं जानती थी अगर मैंने प्राश्चित नहीं किया, तो परमेश्वर क्रोधित होकर मुझे हटा देगा, सहीं बात है, यह मेरे लिए बड़ा दरावना विचार था, मैं फॉरण ही परमेश्वर से प्रार्टना करके प्राश्चित करने लगी, परमेश्वर, मैं बेहन जोग को काम में रुकावट डालते देख रही थी, पर मैंने खुद को बचाने के चकर में उसकी रिपोर्ट नहीं की, मैं शैतान के लिए काम करती रही, मैं विद्रोही और घ्रेन्थ हूँ, परमेश्वर, मैं प्राश्चित करना चाहती हूँ, मुझे सत्य को व्यवहार में लाने के लिए प्रबुद्ध कर रास्ता दिखाओ, परमेश्वर का धन्यवाद, अब मैं अच्छी तरह समझ गई हूँ कि जूटे अगवाया कारे करता की रिपोर्ट न करना, शैतान को बचाना और उसकी मदद करना है, यह बुराई करनी जैसा ही है, सच मुच, मैं उस समय सोच रही थी, मैं अगवा की रिपोर्ट करने से इतना डर क्यों रही थी, मुझे किस चीज का डर था, प्रार्थना के दौरान मैंने परमेश्वर के वचनों के कुछ अंच पढ़े, जिनसे मामला और भी साफ हो गया, क्यों ना तुम इसे पढ़ों? ठीक है, एक अगवा या कार्यकरता के साथ वहवार करने के तरीके के बारे में, लोगों का रविया कैसा होना चाहिए? अगर अगवा या कार्यकरता जो करता है, वह सही है, तो तुम उसका पालन कर सकते हो, अगर वह जो करता है, वह गलत है, तो तुम उसे उजागर कर सकते हो, यहां तक कि उसका विरोध कर सकते हो, और एक अलग राय भी साहिर कर सकते हो. अगर वो वहवारिक कार्य करने में असमर्थ है और खुद को एक जूठे अगवा, जूठे कार्य करता या मसी विरोधी के रूप में प्रकट करता है, तो तुम उसकी अगुवाई को स्विकार करने से इनकार कर सकते हो तुम उसके खलाफ शिकायत करके उसे उजागर भी कर सकते हो हाला कि परमीश्वर के कुछ चुने हुए लोग सत्य को नहीं समझते और विशेश रूप से कायर है इसलिए वे कुछ करने की हिम्मत नहीं करते वे कहते हैं अगर अगवानी मुझे निकाल दिया तो मैं बरबाद हो जाओंगा अगर उसने सब को मुझे उजागर करनी और मेरा त्याग करने पर मजबूर कर दिया तो मैं परमेश्वर पर विश्वास नहीं कर पाऊंगा अगर मैंने कलीसिया को छोड़ दिया तो परमेश्वर मुझे नहीं चाहेगा और मुझे नहीं बचाएगा कलीसिया परमेश्वर का प्रतेनिधित्व करता है क्या ऐसी सोच थोड़ी हास्यासपद नहीं है? क्या ऐसे लोगों की परमेश्वर में सच्ची आस्था होती है? क्या तुम्हें निशकासित करते समय अगवा परमेश्वर का प्रतेनिधित्व कर रहा था? क्या एक जूठे अगवाद्वारा निश्कासित किये जाने का अर्थ है कि तुम बचाये नहीं जाओगे? क्या तुम्हारा बचाया या ना बचाया जाना तुम्हारे प्रती इस अगवा के रवये से तै होता है? यदि कोई जूठा अगवा तुम्हे घलत धंग से निश्कासित कर देता है, तो इसकी रिपोर्ट उपर तक क्यों नहीं करते? यह साबित करता है कि तुम्हे इस बात पर विश्वास ही नहीं है कि परमेश्वर के घर में सत्यका सर्वच शासन है. यह दर्शाता है कि तुम्हें परमेश्वर में सच्ची आस्था नहीं है, कि तुम ऐसे व्यक्ति नहीं हो जो वास्तों में परमेश्वर पर विश्वास करता है. मानवता के गंतव्य पर परमेश्वर के सभी कार्य या वचन उचित रूप से लोगों के साथ उनके सार अनुरूप वहवार करेंगे, बिना किसी तुरूटी या बिना किसी गलती के, केवल इंसानी काम में, इंसानी भावनाएं या इरादे मिश्रित होते हैं. परमेश्वर का कार्य सबसे उप्युक्त है. वह किसी प्राणी पर जूटा आरोप नहीं लगाता. आमीन. आमीन. इसे पढ़ने के बाद मैं समझ गई कि मैंने अगवा की रिपोर्ट करने की हिम्मत नहीं की, क्योंकि मेरी सोच पहले से ही गलत थी. मुझे लगा एक अगवा मेरा भविश्य और भाग्य तै करेगी. अगर मैंने उसे नारास किया, तो वो मुझे आगे नहीं बढ़ने देगी. करतव्य नहीं करने देगी. और मैं उध्धार की उम्मीद खोदूँगी. मैंने अगवाओं को परमीश्वर से उपर रखा. मैं सच्ची विश्वासी नहीं थी. मैं गैर विश्वासी थी. इनसान का भाग्य परमीश्वर के हाथ में है मेरा क्या होगा, क्या मुझे बचाया जाएगा या पूरी तरह परमीश्वर के हाथ में है या किसी इनसान के हाथ में नहीं है अग्वा के काम पर उंगली उठाने पर मेरे साथ बुरा व्यवार किया पर बाद में सबको एहसास हुआ कि वह एक मसीव विरोधी था और उसे कलीसिया से हटा दिया गया। एक मसीव विरोधी के अनुचित व्यवहार के बावजुद मैंने उद्धार का अफसर नहीं खोया था। उल्टे मैं मसीव विरोधीों को पहचानने लगी थी और मैंने कुछ सबक सीखे थे। कुछ भाई बहन होते हैं जो परमेश्वर के घर के काम को बचाने के लिए जूटे अगुआ और मसीव विरोधीों को बेनकाप कर उनकी रिपोर्ट करते हैं। फिर जूटे अगुआ और मसीव विरोधी उनके पीछे पढ़ जाते हैं। उन्हें कलीसिया से निकाल भी दिया जाता है। अगर उनमें सच्ची आस्था है और अपना करतव्य निभाते रहते हैं, तो उन्हें पवित्रा आत्मा का कार्य और मारतर्शन प्राप्त होता है। जब मसीव विरोधी को बेनकाप कर निकाल दिया जाता है, तो वे वापस कलीसिया में लोट सकते हैं। इससे मुझे परमेश्वर की धार्मेकता और उसके घर में सत्य के राज का पता चला। बिलकुर। मैं उस कलीसिया के बारे में सोचने लगी जिसने मसीव विरोधी को बेनकाप नहीं किया, और उसकी बुराईयों से आँखें मून दे रही, जो उन पर असर ना करें उसे अंदेखा किया। मसीव विरोधी को कलीसिया में विग्ण डालने दिया, उन्हें दबाया नहीं गया और वे कलीसिया में अपना कर्तव्य करते रहे, पर वे एक मसीव विरोधी को पनाह देकर परमिश्वर के खिलाफ खड़े हो गए, परमिश्वर ने उनसे घ्रणा कियों उन्हें इससे मुझे सत्य को व्यवहार में लाने की प्रेड़ना मिली। परमेश्वर का देवाद, मुझे वजनों का यह अंच भी आद आया। हमीशा अपने लिए कार्य मत कर, हमीशा अपने हितों की मत सोच और अपनी स्वयम की हैसियत, प्रतिष्ठा और साख पर विचार मत कर, इनसान के हितों की मत सोच, परमेश्वर के घर के हितों की सोच और उसे पहली प्राथ मिक्ता बना, परमेश्वर की इच्छा के बारे में स आमें गलत मनशाओं का त्याग करना था अपने निजी हितों को आगे रखने से बचना था इसलिए मैंने समस्याओं को लिख कर उंचे अगवा से रिपोर्ट करने की तयारी कर ली परमिश्वर का धनियवाद और तब ही बेहन लियू और दूसरी बेहनों ने मुझे बताया कि बेहन जोव व्यवारिक काम नहीं करती और कोई अच्छा उम्मीद्वार ना मिल पाने के बहाने कम योग्यता वाले लोगों को हटाने से मना करती रहती थी जो अपने काम में हमीशा लापरवार रहते थे इससे परमेश्वर के घर के काम को बहुत नुकसान पहुंचा था वह कलीसिया की पुरानी समस्याओं पर ध्यान नहीं दे रही थी और फिर मनमाने ढंग से लोगों को न्यूक्त कर रही थी सिधान्तों के अनुसार बेहन जोव एक जूठी अगवा थी हमने उसका रिपोर्ट पत्र लिखकर एक अगवा को सौंप दिया परमेश्वर का धनियवाद मैं समझ नहीं मामले की जांच की तो पाया कि बहन जोव ने कभी कोई व्यवहारिक काम नहीं किया था वो तानाशा थी वो तैह कार्य व्यवस्थाओं के खिलाफ चलती थी दूसरों को काबू में रखती थी जूठे अगवा के रूप में पहचाने जाने पर उसे हटा दिया भाई ली को प्याजक के तोर पर अयोग्य पाकर किसी दूसरे काम में लगा दिया गया मामले किस नतीजे का पता शलते ही मेरे मन में भावनाएं उमरने लगी परमेश्वर के घर में मसी और सत्य का बोल बाला है सत्य को व्यवहार में लाने पर मेरा आत्म विश्वास बढ़ गया मैं परमेश्वर के प्रती कृतग्यता से भर गई परमेश्वर का धनियवाद, मैं परमेश्वर के मार्दर्शन के लिए आभारी हूँ, जिसने मुझे शैतानी फलसफों के बंधन से मुक्त किया, मुझे में इतनी हिम्मत जगाई कि मैं सत्यका अभ्यास कर सकूँ, एक जूटे अगवा की रिपोर्ट कर सकूँ, परमेश्वर का धनियवाद.